कुछ लोग विशेश रूप से रमजान को लेकर स्वाल उठा रहे हैं कि कारिकम क्यों बनाया गया है ऐसे नेताओं को मैं एक ही बात कहना चाहूंगा कि जो रमजान रखते हैं इबादत करते हैं उनको कोई आपक्ती नहीं है उनको बहुत आपक्ती है उस समय तो होली भी आ रही है कि कुछ दिन बाद चैद की नौरात्रा भी आ रही है पहले भी चोरी की घड़ना हो चुकी है तो इसका मतलब क्या है और जो लोग इस स्वाल उढ़ा रहे हैं उनको हम कहना चाहेंगे पिछले साल का कैराना का लोकसभा का उप चुनाओ तो रमजान के महिने में हुआ था तक मुझे इस परण है और वहां बीजेपी की हार हुई थी बोलो जीते थी तो दर्जनों चुनाओ त्योहार के समय होते हैं हाँ जिस दिन इग्जेक्ट त्योहार होता है उस दिन वोटिंग नहीं होती है इसका इसकी ध्यान के या तो यह जो लोगोंने स्वाल उठाया है यह उनकी हताशा है यह हम कहना चाहें